नमस्कार आप देख रहे हैं जीजी चुड़े और मैं हूँ आपके साथ अन्शु शर्मा चलिए बढ़ते हैं आगके कुछ खास ख़बरों की तरह इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है जन्पत कन्योज के ब्लॉफ ताल ग्राम चेत्र के ग्राम पंचायद बरगाओं से जहां चल रहे नाला सफाई अव्यान करकाम कर रहे मंदेगा मज़़ूरों को लेकर ग्राम प्रदान ने बेतुका वयान दिया है वहीं मज़़ूरों ने भी ग्राम प्रदान पर दुर्वेवार करने का आरोप लगाया है बिस्तर जानकारी के लिए फोन पर हमाई साथ जुड़ चुके हैं कन्योज से संबादाता आलम कुरेशी जी आईए उन से जानते हैं कि क्या है ये पूरा मामला हाँ तो आलम जी क्या है ये पूरा मामला आलम जी यह बताईए कि यह नाला सफाई का कारेकर्म कितने दिनों से चल रहा है प्छले लगवक 5-6 दिन से लगावतार काम जा री है और ग्राम परदान सफाई का काम चालू करवाए है अपने ग्राम ने आलम जी दर्शकों को बताए कि कितले मजदूर इसकाम पर लगाए गए हैं लगपग 25-30 मजदूर हैं आलम जी कुरोना संक्रमन के खत्रे को देखते हुए क्या ग्राम प्रदान द्वारा मजदूरों को मास्क और सेनिटाइजर उपलब्द कराए गए हैं तस्वीरों में देखते हैं सिर्फ एक जो मजदूर मार्क्स लगाए नजर आ रहे हैं वो भी अपने पैसे से खरीडे हुए यहाँ पर लगप 20-22 लोग अपने अंगवेशे से अंगवेशे से बदर मू ढाके हुए नजर आ रहे हैं तमाम जानकारी ओं के लिए आपका शुक्री आलम जी धन्यबाद हमारे चैनल से जोड़ में के लिए वारिया नाले काम किन दिन से चला है लगवग चलो चार-पौच दिन से आपको कितनी दूरी दी जा रही है परदान ने माक्स बगएरा कुछ नहीं दिया और परदान जा रहे हैं तरह परदान जा रहे हैं माक्स बगएरा दिये परदान जा रहे हैं तो यह थी आज की हमारे कुछ खास ख़बरे बाकी की ख़बरों के लिए बने रहे हैं जीजी टुड़े के साथ